नेट्फिक्स ने आठ मार्श को अंतराश्य महिला दिवस के मौके पर अपने फैंस को दिया तौफा पूजा भट की मोस्ट अपडेटेड वेब सीरीज बॉम्बे बेगम्स इसी दिन रिलीज हो चुकी है इस सीरीज के जरीए अक्ट्रिस पूजा भट ओटीटी पर डेब्यू कर रही है सीरीज में पांच अलग महिलाओ की कहानी दिखाई गई है नमस्कार मैं हो शाहिन अली और आप देख रहें JK News Network आज हम बात करेंगे बॉम्बे बेगम सीरीज के रेव्यू के बारे में पूरिता सुभाष, प्लाबिलता बोर्ठाकुर, आध्या आनंद और पूजा भटने निभाया है जिसमें महिलाई अपने इक्छा, नैतिक्ता, व्यक्तिगत, संकटों और कमजोर्यों से जूचती है कहानी में जैसे जैसे प्रस्तितियां बदलती है और दिल तूटते है वैसे वैसे उन्हें मुश्किल चुनाव करना पड़ता है इसमें कोई क्वीन है तो कोई सर्वाइवर इस सीरीज में समाज के अलग-अलग तबकों के महिलाओ की कहानी दिखाई गई है अब बात करते हैं कहानी के बारे में कहानी कुछ ऐसी है कि एक दिन रानी यानि की पूजा भट की गाड़ी से लिली की बेटे का एक्सिडेंट हो जाता है लिली की बेटे की हाला थोड़ी क्रिटिकल हो जाती है रानी मामला सिटल करने की कोशिश करती है लेकिन लिली को बदले में सिर्फ पैसा नहीं बलकि इज़द भी चाहिए दूसरी ओर फातिमा की कहानी चल रही है करियर में अपना मार्क छोड़ना चाहती है लेकिन पर्सनल लाइफ की अपनी कुछ कमिटमेंट है आईशा रानी की कमपनी में ही काम करती है कॉर्पोरेट लाइडर चढ़ना चाहती है लेकिन इस शॉट टू सकसस के पीछे क्या कुछ छुपा हुआ है उन सब से अंजान है कैसे ये पांच औरते इन पैट्रियार्कल सोसाइटी से लड़ते हुए पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में अपना मार्क छोड़ पाती है ये सीरीज की कहानी है अब बात करते हैं आक्टिंग के बारे में आक्टिंग की बात की जाए तो सभी कलाकारों ने अपने रोल के साथ इमानदारी दिखाई है बात सीरीज के मेन कारेक्टर पूजा भठकी की जाए तो उनके आक्टिंग को देखकर ये नहीं लगता कि उन्होंने काफी समय बाद परदे पर वापिसी की है सीरीज में एक और पहलू जिसकी तारीफ होनी चाहिए इसमें महिलाय अपनी समस्या से जूजती हुई उसका समधान खुद निकालती है सीरीज के अंत में कोई पुरुष सुपर हीरो बनकर उनकी समस्या नहीं सुलजाता है सीरीज की राइटर और डिरेक्टर अलंकरिता श्रिवास्तव है Critically Acclaimed Lipstick Under My Burkhah और पिछले साल आई Dolly Kitty और वो चमकते सितारे जैसे फिल्मों को भी राइटिंग और डिरेक्शन कर चुकी है आपको बता देगी ये वेब सीरीज रिलीज होते ही कॉंट्रोवर्सी में आ चुकी है बॉलिवुट के बाद अब OTT प्लाटफॉर्म्स पर सरकार ने कड़ी निगरानी रखने की बात कई है तांडव वेब सीरीज कान के बाद सरकार इस मामले में तेजी से आगे बढ़ रही है और Amazon Prime के बाद Netflix जैसे कई और प्लाटफॉर्म्स पर शिकंजा कस्ता नजर आ रहा है जी हाँ बालायोग ने Netflix को उनकी वेब सीरीज बॉम्बे वेगम के लिए कॉंटेंट को लेकर नोटिस भी भेज दिया है इसके साथ ही 24 घंटे में रिपॉर्ट देने के लिए कहा है बता दे कि Netflix की ये वेब सीरीज रिलीज होने के बाद अब बालायोग ने ये कदम उठाया है बालायोग ने Netflix को नोटिस भेजा है जिसमें कहा गया है कि बॉम्बे वेगम की स्ट्रीमिंग बंद करे और 24 घंटे में रिपॉर्ट दे बालायोग को शिकायत मिली है कि इसमें 13 साल की बच्ची को ड्रक्स लेते दिखाया गया है इसके साथ ही स्कूली बच्चों का जिस तरह चितरन किया गया है उस पर भी आपत्ती जताई है वैसे तो ये सीरीज काफी पॉंच्रोवर्सी भरी है मगर दर्शकों के तरफ से इस सीरीज को काफी अच्छा रिस्पॉंड मिल रहा है अब ये देखना काफी दिल्चस्प होगा कि आने वाले समय में दर्शक सीरीज को पसंद करते है या नहीं तो ये थी जेके न्यूज नेटवर्क पर बॉंबे बेगम की उपर कुछ खास पेशकश तो आगे हम आपको ऐसे अपडेट्स देते रहेंगे तब तक के लिए बने रहें जेके न्यूज नेटवर्क के साथ आब मुझे दीजे इजाजत धन्यवाद